आज को दोस्तों जैसा कि आप सभी देख रहे हमारे सामने कड़ा है Pulsar 125 का तीन मॉडल इससे आपको जानकर ही हो चुक है कि अगर आप अपने और अपने फैमिली की यूज के लिए Pulsar 125 लेना चाहते हैं तो बाइक में तीन वेरिंट मिलता है तो चले सबसे पहले इन सभी के और प्रैस की बात करते हैं सबसे पहला मॉडल है Pulsar 125 का स्प्लीट सीड वेरिंट इस बाइक का दोस्तों हमारे जमशितपूर का और प्रैस है 1,15,800 रुपीज और आप दिखे इस बाइक में आपको खुछी इस तरह का दिखने अला काफी स्पोर्टी सा स्प्लीट सीड मिल और बाइक के इंजन के सामने के तरफ में आप देखे यहां पर आपको एक इंजन काउल भी लगा हो मिलता है इसके बाद Pulsar 125 में दूसरा वेरिंट है कारवन फाइवर एडिशन इस बाइक को कारवन फाइवर एडिशन इसलिए का आजाता है कि आप दिखे इसके आप ग्र एक फैमिली को यूज करने के लिए काफी अच्छा सीट मिल जाता है साथी बाइक के कंसोल में आप देख रहे हैं इसमें भी आपको फुली डिशल कंसोल के साथ ब्लूत कनेक्टिविटे मिलता है जिसमें आप कॉल वेगर है को रिसीब करना या रिजेक्ट करना वो कर पात है और इस बाइक को दोस्तों हमारे जमशितपुर का अंडरोड पैस है 1,2,000 रुपीज और बताना चूंगा इस बाइक में करीब 2,000 रुपे प्राइस दोस्तों इंक्रीज हो चुका है अभी 2,025 आया नहीं है और पलसर 125 का प्राइस दोस्तों बढ़ चुका है इस बाइक का खास फाइदा रहता है कि अगर आपके घर में कोई female person है और आपके साथ हमेशा bike में कहीं आना जाना करते हैं तो इस तरह के grabber रहने से उन्हें बैट के bike में पकड़ के कहीं भी ride में जाना है तो आसानी रहती है और सभी bike में पलसर में आपको साड़ी गार्ड और लेडि फिस दोस्तों आपको नजर आएगा तो आप सबसे पूछना चाहूँगा कि जो neon edition में आपको जो यह ला कंसूल मिल रहा है डिस्टल आनलोग वाला यह ला कंसूल आपको ज्यादा पसंद है या फिर आपको fully digital console पसंद है मुझे comment section में comment करकर जरूर बताइएगा Pulsar 125 neon edition bike में दोस्तों आपको दो कमी महसूस होगी पहला कि आपको इस neon edition में USB mobile charging socket नहीं मिलता है और आप देखे इस bike के engine के सामने में आपको engine call लगा होगा नहीं मिलता है यह वाला जो engine call है जो आपको carbon fiber edition और split seat में जो मिलता है यह वाला बजाज के उतराई service center से दोस्तों 1600 रुपीज में purchase करके आप अपने neon edition में भी लगवा सकते हैं और इस तीनों variant में price के साथ क्या features में आपको थोड़ा वद फर्क देखने को मिलता है इसके बारे में आपको जानकरी मिल चुकी है और आप bike के मिलने LS के सभी features की बात करते हैं आपको finance के बारे में जानकरी देना सकते हैं बाइक का 24 मन्त के EMI और 36 मन्त के EMI आपके screen पर नजर आ रहा है और आप दोस्तों bike के मिलने LS के सभी features की बात करते हैं सबसे पहले आप देखें तीनों का जो rear में mirror है आप देखें आपको same एक जैसा दिखता है तीनों bike के headlum पे ध्यान देंगे तो आप देखें त smoke gray color का मिलता है तीनों में मैं पीछडता हूँ आप देखें आपको नजर आ रहा है यहां थोड़ा सा फर्क आपको नजर आएगा अगर आप डियोन एडिशन लेते हैं तो आप देखें इसके headlum visor में आपको यहां side में graphic लगाओ नजर आएगा और आप अगर pulsar का carbon fiber edition या फिर split seat variant लेते हैं तो उसका जो graphic है उपर के दरप में लगा है बस यही खास फर्क नजर आएगा और turn signal indicator पे ध्यान देखें तो आप देखें तुनों में same design के turn signal indicator है normal bulb है और आप देखें यह सब में indicator आपको काफी flexible मिलता है तीनों bike के front में आप देखें तीनों bike में आपको body color से paint आपको mudguard मिल जाता है अगर आप neon edition लेते हैं तो आप देखें इसके mudguard में आपको कोई graphic लगा हुआ नहीं मिलता है आप अगर पलसर का carbon fiber edition या फिर split seat variant लेते हैं तो इसके mudguard के उपर आप देखें आपको यह वाला जो graphic है carbon fiber texture यह लग ग्राफिक आपको लगा मिलेगा साथी bike के wheel पे ध्यान दीजे तीनो bike में आपको एक जैसा दिखने आला ओलाई wheel मिल जाता है और तीनो bike के wheel में आप देखें फ्रेंट में यहाँ पर आप देखें 80 by 100 section का tire है आप अगर carbon fiber edition ले लेगे आप देखें यहाँ पर भी 80 by 100 section का tubeless tire है और आप अगर neon edition लेते है तो आप देखें यहाँ पर भी आपको 80 by 100 section का tubeless tire मिलता है और तीनो bike के front brake पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे 240 mm का disc brake मिल जाता है और अब दोसको इन तीनो bike के console और handlebar में लेगे switches पे एक नज़र डालते हैं तो आप सभी जान चुके हो कि अगर आप neon edition लेते तो यहाँ प देख पाते हैं और यहाँ पर एक reset button दियागे जिसे प्रेस करके आप इसका trip 1, trip 2 देख पाएंगे और आप अगर carbon fiber edition या फिर split seat variant लेते हैं तो दोनों में console एक ही है चलिए मैं किसी एक को दिखा देता हूँ यहाँ पर आपको console मिलता है जिसमें आपको call alert, miss call alert, asmess alert और फूर बैटरी लेवल है इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर नज़र आएगा आपको मैं देखे कि बंद कर क्य आपको यहाँ पर नज़र आया था इस डिस्प्ले में आप उपर में rpm देख पाएंगे time बड़े फॉर्ण में km per hour इस तरफ में fuel gauge है यहाँ और ट्रिप A है और इसका mode बेटन है आप दिखे डिस्प्ले के नीचे में नहीं है लेप सेट के handlebar में यह gray color का बेटन अगर मैं इसे प्रेस करता हूँ तो यहाँ से आप इस बाइक का IFE instant philokonomy distance to empty और AFE average philokonomy A और B देख पाएंगे और अंदर में warning वेगर है और इसे के अंदर setting में जाके आप time वेगर को जो भी set करना आप कर पाएंगे सेम चीज़ उस bike में भी आपको मिलता है अब handlebar में लगे switches की बात करते हैं दोनों bike का जो handlebar में switches है same है compare करते है neon के साथ आप देखिए अगर आप neon edition ले रहे तो इसके right set के handlebar में आपको self engine kill switch मिलता है आप अगर carbon fiber edition या split seat लेता है तो यहाँ पर भी आपको self के साथ engine kill switch मिलत है फर्क है left set के handlebar में आपको नज़र आगा अगर आप carbon fiber edition ले रहे तो आप देखिए इसमें आपको integrated high beam low beam pass switch mode button turn signal indicator switch और horn मिल जाता है और neon edition में यहला switches का जो panel है आपको थोड़ा सा अलग नज़र आगा यहाँ पर आपको pass switch मिल रहा है high beam low beam switch turn signal indicator switch और horn मिलता है और handlebar आप द यह तीनों bike में आपको 11.5 liter capacity का fuel tank मिलता है tank में कोई भी changes नहीं है तीनों bike के tank में आपको tank pad और pulsar आपको 3D में लगा नज़र आगा फर्क बस इतना ही है कि carbon fiber edition और जो neon edition है इसके graphic में आपको थोड़ा सा फर्क नज़र आएगा और एक छोड़ा सा फर्क जो आभी मैं देख पार हूँ अगर आप pulsar का carbon fiber edition या split seat variant लेते तो आप देखे इसमें जो pulsar का 3D logo है silver color में मिल रहा है neon edition में दोस्तों आपको ये chrome में मिलता और इसके नीचे अलग से blue touch दिया गया है graphic से match करता हुआ जो देखने में काफी खास नज़र आता है अभी आप दोस्तों तीनों bike को rear से देख परें और आप देख रहें रियर से तीनों bike में कोई भी फर्क नहीं है तीनों bike का टेल लाइट पैनल आप देखे काफी शार्प लुक में मिलता है और आप देख रहें graphic के साथ 125 लिखा गया है carbon fiber edition में तो आप देख रहें यहां पर भी graphic में 125 लिखा गया है और neon edition म के नीचे आपको इस तरह का दिखने अला मटगार्ड नाजर आएगा मटगार्ड में आप देख रहें नंबर प्रेट लगानी के जगा दिए उसके उपर एक रिफ्लेक्टर रिफ्लेक्टर के अंदर एक light है जो नंबर प्रेट के उपर light focus करता और तीनों bike में turn signal indicator में normal bulb है और तीनों में जो turn signal indicator है काफी flexible है तीनों bike के rear tear के उपर आप देख रहे हैं दोस्तों आपको एक जासा दिखने अला tear हगर लगा हो मिलता है चलिए मैं किसी एक को आपको दिखा देता हूँ आप देखे कुछ इस तरह का आपको नजर आएगा और तीनों bike के wheel के tear size की बात कर तो तीनों का जो tear size भी same है चले एक एक करके दिखाता हूँ यह है split seat variant आप देखे यहाँ पर 100 by 90 section का tubeless tear है यह है carbon fiber edition आप देखे यहाँ पर भी same 100 by 90 section का tubeless tear है और इस तरफ में neon edition आप देखे यहाँ पर भी आपको 100 by 90 section का tubeless tear मिलता है और तीनों bike के rear brake पे भी ध्यान देंग तो आप देखेंगे तीनों में आपको rear में 130 mm का drum brake मिलता है साथ ही तीनों का exhaust है black finish में है तीनों का exhaust का design same है और muffler cover जो उपर में लगा है तीनों में आपको same मिल जाता है साथ ही तीनों bike के rear suspension पे ध्यान देंगे चले मैं दिखाता हूँ आप देखेंगे यहाँ पर nitro gas canister के साथ sprint loaded hydraulic suspension मिल रहा है इसमें भी आईए suspension same है और इसमें भी आईए suspension same है तो suspension भी तीनों में आपको same मिल जाता है और आप देखेंगे तीनों bike side stand में खड़ा है और तीनों bike में side stand में आपको engine cut of switch मिल जाता है और अब दोसको bike के engine की बात करते हैं bike में आपको 125cc का 4 stroke 2 wall single cylinder aircourt engine मिलता है जिसमें आपको maximum power 11.8 ps का power और maximum torque 10.8 nm का torque मिलता है और तीनों bike के transmission में आपको 5 speed manual transmission के साथ fuel supply system में fuel injection system और starting में आप सभी जानते हैं तीनों में आपको kick start और self start दोनों ही मिलता है और तीनों ही variant में दोस्तों आपको same कुछ इस तरह का दिखने अला साडी गार्ड के साथ लीडिस पृट्रेस तीनों bike में आपको metal का full cover chain cover और chrome finish में आपको gear lever और company fitted तीनों bike में आपको lag guard मिल जाता है और एक फर्क नजर आएगा दोस्तों अगर आप इन तीनों bike के side panel पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे split seat variant के side panel पे आप देखेंगे पुलसर के तीनों variant का जो seat height है website में mention नहीं किया गया है मेरा height है 510 आप देखेंगे मैं इस bike में बहुत ही आराम से बैट पाता हूँ और मेरा मानने कि अगर आपका height 5 feet 2 inch भी होगा तो आप इन तीनों में से किसी भी bike को लेके बहुत ही आराम से ride कर पाएंगे और तीनों ही bike में आपको 165 mm का ground clearance मिल जाता है और weight की बात करें तो pulsar 125 इस split seat variant का जो curve weight है 142 kg है और बागी के दोरों variant का curve weight करीब 140 kg है और आप बात कर लेते हैं दोस्तों mileage की तो बोलना चूंगा कि pulsar के किसी भी variant को आप लेते हैं तो इन तीनों bikes में आपको आराम से single ride में CT के अंदर 50 से लेके 55 के बीच में mileage देखने को मिलेगा मैं इस split seat variant का एक single ride में CT mileage stress और highway mileage stress कर चुका हूँ 70 km per hour के speed में आप इन दोनों वीडियो को भी देखना जाते हैं तो link आपको इसे वीडियो के description box और Indie skin में मिल जाएगा और इन तीनों bike में मेरे इसाब से जो एक value for money bike है वो है Pulsar 125 को new on edition जिसे आप लेके कम पैसे में अपने family के साथ use कर सकते हैं क्योंकि आपने देखा कि bikes में बहुत जादा फर्क नहीं है सिर्फ split seat में थोड़ा सा seat का और grab bar का फर्क है और otherwise सभी bikes में आपको सब कुछ same ही मिलता है तो आपको अगर अपने और अपने family की use के लिए 125cc bike लेना तो मैं आपको बोलूँगा कि आप Pulsar 125 new on edition को ही लीजेगा और इस bike से related कोई और जान करें चाहिए तो आप मुझे comment section में comment करकर पूछ सकते हैं और subscribe करके notification को all में कर दीजेगा ताके इसे तरह के और नीवड़ आप तक पहुंच सके